ओम शांति। सदगति दाता बाप सभी रूहों को वापस घर ले जाने के लिए पतित से पावन बनाने आए हैं। ऐसी सृष्टि को हरा भरा बनाने जो सतयुग में कभी ऐसी थी और आज बंजर बन गई है। ऐसी भूमि पर ज्ञान बरसात करके इसे फिर से सब्ज बनाकर नई सतयुगी सृष्टि स्थापन करने का कार्य बाबा संगम पर करते। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 8 जुलाई 2023 के मधुर महावाक्यों को। ड्रामा में कौन सी मौत होना जैसे संगम युग की रस्म है। विजयमाला में आने का पुरुषार्थ करने वाले अच्छे अच्छे बच्चे भी आश्चर्यवत सुनंती कथंती फिर भागंती हो जाते हैं। हमें कौन सी प्रतिज्ञा करनी है? जब तक सतयुगी स्वराज्य स्थापन नहीं हुआ है तब तक हम सुख की नींद नहीं सोएंगे, पवित्र बनकर सबको पवित्र बनाएंगे। श्रीमत पर न चलने से क्या नुकसान होता? माया हरा देती, तकदीर पर लकीर लग जाती। संगम युग में क्या क्या होता है? हम जीते जी मरते, हम बाप का बनते, हम नर से नारायण बनते, हम नंबरवार सदगति को पाते, हमारे ऊपर ज्ञान की बरसात होती, हम आसुरी परिवार से मरकर ईश्वरीय परिवार के बनते, हम भारत को पवित्र बनाने के लिए इस अंतिम जन्म में पवित्र बनते। बाबा ने आज कौन कौन से त्योहारों को याद किया? होली, धुरिया, दीपमाला, लक्ष्मी नारायण का उत्सव, जन्माष्टमी, रक्षाबंधन, शिव जयंती। किसको क्या कहा जाता है? मृत्युलोक को दुर्गति, अमरलोक को सदगति, पवित्र बनने को होली, ज्ञान धारण करने को धुरिया, बाप से पूरा लव रखने वाले को मातेला। अमृत वेले से रात तक धर्म और कर्म में बाप समान बनने से क्या फायदे होते? सदा मिलन के झूले में झूलते, प्रकृति और माया दासी बन जाते, सर्व खजाने श्रेष्ठ झूले का श्रृंगार बन जाते। सदा ब्रह्मा बाप की भुजाओं में समाये रहने से क्या अनुभव होता है? सेफ्टी का अनुभव। कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा नहीं है। सब चरित्र श्री कृष्ण के हैं। सदगति सिर्फ हमको मिलती, शिव और शंकर को काला कहेंगे। अज्ञान काल में ईश्वर की गोद लेते, लक्ष्मी नारायण की जीवन कहानी है। इस समय के उत्सव सतयुग में मनाते हैं। देवताओं और असुरों की लड़ाई होती है। श्री कृष्ण के शरीर में आत्मा आकर ज्ञान सुनाती है। आत्मा परमधाम से पहले पहले आने पर दुख भोगती है। सतयुग से लेकर राखी बंधन का रिवाज चला आता है।
हमें किन बातों को धारणा में लाना है? कभी भी कपूत नहीं बनना है, माया से कभी भी हार नहीं खानी है, अपना पूरा समाचार बाप को देना है, बाप से पूरा पूरा लव रख मातेला बनना है, पवित्रता के बल से स्वराज्य लेने की प्रतिज्ञा करनी है, रक्षाबंधन का यथार्थ रहस्य बुद्धि में रख पवित्र ज़रूर बनना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम हैं बाबा के सपूत और मातेले बच्चे, जो बाबा को सच्चाई से अपना पूरा पूरा समाचार देते हैं और मातेले बच्चे स्वराज्य अधिकारी बनकर विश्व का राज्य प्राप्त करते हैं। ओम शांति।